Hello everyone. Yesterday we will read about the uh, play, definition of play, its types and the importance of uh, play. Today we will start with the factor that influencing play. खेलों को प्रभावित करने वाले कारक, इनके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। फर्स्ट होता है हमारा स्वास्थ्य, जो हमारी हेल्थ को डिनोट करता है। अनुशासन, डिसिप्लिन, लिंग, सेक्स बच्चों का, बॉयज़ और गर्ल्स जो होते हैं, खिलौने उनके टॉयज़, वातावरण, इन्वायरमेंट, अभिभावक जो उनके पेरेंट्स होते हैं, फ्रेंड्स वगैरह, उम्र, एज, ये सभी ऐसे फैक्टर्स हैं जो बच्चे को क्या करते हैं, प्ले को क्या करते हैं, इफ़ेक्ट करते हैं। तो इन सब के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। फर्स्ट है हमारा स्वास्थ्य, जिसको हम क्या बोलते हैं, हेल्थ। बच्चे का स्वास्थ्य अच्छा होगा तभी बच्चा क्या करेगा, खेल में रुचि दिखाएगा। अगर बच्चे को कोई इन्फेक्शन है या बीमारी है तो उस टाइम पे बच्चा क्या करेगा, खेल में भाग नहीं लेगा, क्योंकि उसकी वजह से बच्चा क्या हो जाएगा, वीक होगा, तो उसका किसी भी चीज़ में क्या होगा, इंटरेस्ट नहीं होगा। फिर आता है हमारा डिसिप्लिन। सेकंड पॉइंट हमारा डिसिप्लिन। खेल अनुशासन सिखाता है। यदि बच्चा अनुशासित होकर खेलेगा तभी उसका विकास सही हो पाएगा। खेल में बेईमानी करने से बच्चों में कई प्रकार की बुरी आदतें होने की शुरुआत हो सकती है। क्या बोल रहे हैं, डिसिप्लिन। अगर बच्चा क्या करेगा, प्रॉपर डिसिप्लिन में, अनुशासन में रह के खेलेगा तो वो क्या करेगा, उसका अच्छा विकास होगा। अगर वो उसमें चीटिंग करेगा, बेईमानी करेगा तो बच्चे के अंदर क्या होगी, बुरी आदतें क्या होगी, डेवलप होना शुरू हो जाएगी। थर्ड आता है हमारा सेक्स, जिसको हम क्या बोलते हैं, लिंग। जीवन के प्रारंभिक काल में लड़के और लड़कियों के खेल क्या होते हैं, एक जैसे होते हैं, परंतु जैसे जैसे उनकी एज बढ़ती है लिंग के अनुसार उनके खेल भी क्या हो जाते हैं, बदल जाते हैं। लड़कों के खेल अलग हो जाते हैं और लड़कियों के खेल क्या हो जाते हैं, डिफरेंट हो जाते हैं। तो अकॉर्डिंग टू एज क्या होते हैं, इनकी प्ले की चॉइसेस भी क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है। फोर्थ आता है हमारा टॉयज़, खिलौने। बच्चे उम्र तथा लिंग के अनुसार खिलौनों का क्या करते हैं, चयन करते हैं। छः माह तक के शिशुओं को बजने वाले खिलौने, मुलायम तथा चमकीले रंगों वाले खिलौने, घंटी आदि क्या आते हैं, पसंद आते हैं। लेकिन जब वो छः से एक साल के बच्चे होते हैं उनको क्या होते हैं, प्लास्टिक के बॉक्स, खिलौने, आवाज़ निकलने वाले जानवर, दबने वाले खिलौने, ये सारे क्या आते हैं, पसंद आते हैं। और एक से तीन वर्ष तक के बच्चों को खींचने वाले गाड़ी, टावर आदि, बॉक्स, गेंद आदि से खेलना क्या होता है, पसंद होता है। और तीन से जो छः साल तक के बच्चे होते हैं उनको मोबाइल, चित्रों वाली किताबें, रंगीन पेन व पेंसिल, कार्टून, कूदने वाली रस्सी आदि पसंद होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आता है उनका इन्वायरमेंट। इन्वायरमेंट में देखिए, खेलों के लिए वातावरण होना ज़रूरी है। प्रत्येक खेल के लिए अलग मैदान में सामग्री आवश्यक होती है। क्या बोल रहे हैं, जिस टाइप का गेम होता है उसी के अकॉर्डिंग उसकी जो इन्वायरमेंट है क्या होनी चाहिए, प्रॉपर वहाँ पर अवेलेबल होना चाहिए, तभी बच्चा क्या करेगा, गेम में क्या करेगा, अपना इंटरेस्ट या फिर रुचि दिखाएगा। फिर आता है उसका पेरेंट्स। पेरेंट्स का मतलब क्या है? अभिभावक। अभिभावकों का बच्चों के खेलों में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अभिभावकों की समय के खेलों में प्रारंभिक रुचि तथा उनकी सोच का खिलौनों पर प्रभाव पड़ता है। उम्र के अनुसार बच्चों के लिए उपयुक्त खेलों की बारे में अभिभावकों को जानकारी होना बहुत आवश्यक है कि बच्चों की एज के अकॉर्डिंग उनको किस तरह के टॉयज़ खेलने के लिए देना है, कैसे उनको खेलने के लिए प्रेरित करना है। तो पेरेंट्स को इनके बारे में क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए। अगर पेरेंट्स की रुचि खुद ही इन गेम्स में नहीं होगी तो वो बच्चों को क्या करेंगे, उस चीज़ के लिए कभी प्रोत्साहित नहीं करेंगे। फिर आता है उम्र, एज। उम्र का खेल पर गहरा प्रभाव पड़ता है। उम्र के अनुसार ही बच्चों की शारीरिक, मानसिक व भावनात्मक योग्यताएँ अलग अलग होती है। प्रत्येक बच्चा अपनी उम्र के अनुसार खेल पसंद करता है। एक वर्ष तक के शिशु को खिलौनों की पहचान नहीं होती, उसके बाद बच्चा अपनी रुचि के अनुसार खिलौने पसंद करता है। ठीक है, फिर बाद में जब बच्चा एक साल का होता है तो उसे खुद पता नहीं होता है कि उसको किस तरह की चीज़ें पसंद है, लेकिन जैसे जैसे उसकी एज बढ़ेगी तो वो अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग क्या करने लग जाता है, अपने टॉयज़ को खेलना चूज़ करना स्टार्ट कर देता है। अब आता है selection of the play activity. खेलों का चयन कैसे करना है। खेलों का चयन बच्चे की वृद्धि एवं विकास के स्तर पर होना चाहिए कि बच्चे की एज के अकॉर्डिंग और कैसे बच्चे की वृद्धि हो रही है, कैसे ग्रोथ हो रही है, उसके अकॉर्डिंग हमें क्या करना है, खेलों का चयन करना है। इंडोर आउटडोर खेल सामग्री बहुत महंगी हो या आवश्यक नहीं है, परंतु इनका चुनाव बुद्धि सोच समझ कर करना चाहिए। इंडोर जो घर में खेले जाने वाले हैं, आउटडोर जो घर से बाहर खेले जाने वाले। तो ज़रूरी नहीं है कि ये सब बहुत ज़्यादा महंगे हो, परंतु अकॉर्डिंग टू नॉलेज और अपनी जो थिंकिंग है उसके अकॉर्डिंग ही हमें क्या करना चाहिए, बच्चों के गेम्स को, खेलों को चयन करना चाहिए। प्ले एक्टिविटीज़ बच्चों में निम्नलिखित गुणों का विकास करने में सहायक होती है, जैसे खोजबीन करने की प्रकृति व्यक्ति में विकसित होती है, बच्चा नई नई चीज़ें खोजने सीखता है। ठीक है, समस्याओं का समाधान करने के लिए व्यक्ति को सरलता होने लगती है, कैसे प्रॉब्लम्स को सोल्व करना है वो चीज़ें आ जाती है उसको। भावनाओं के अभिव्यक्ति में एक्टिविटीज़ बहुत सहायक होती है, कैसे अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना है, औरों के सामने रखना है, ये चीज़ें भी उसके लिए क्या होती है, इम्पोर्टेंट हो जाती है, सब उसको करना आ जाता है। व्यक्ति में कंसेप्ट ट्रीमिंग क्षमताओं का भी विकास होता है कि किसी चीज़ के पीछे कैसा कंसेप्ट है, ये चीज़ क्यों आई है, किसने बनाई होगी, इसके पीछे क्या रीज़न है, तो वो सब चीज़ें भी बच्चा क्या होता है, गेम से सीख जाता है। फोर्थ पॉइंट, खेल बच्चों की उम्र व लिंग के अनुसार होना चाहिए, उनकी एज के अकॉर्डिंग और उनके सेक्स के अकॉर्डिंग ही वो गेम होना चाहिए। खेल सामग्री रुचिकारक होनी चाहिए, जिसमें बच्चे का इंटरेस्ट हो वही हमें क्या करना है, खेलने के लिए बच्चे को देना है। खिलौने सुरक्षित हो व धोने योग्य होने चाहिए, नॉन टॉक्सिक होने चाहिए, जहरीले नहीं होने चाहिए, बच्चे को कोई एक्सीडेंट या इंजरी उनसे नहीं होने चाहिए, तीखे नुकीले नहीं होने चाहिए, खिलौने टिकाऊ होने चाहिए, वे टूटने योग्य ना हो। ये उम्र के हिसाब से इतने सरल हो कि इनसे बच्चा संतुष्ट हो सके और अपना मन, अपना तटस्थ मस्तिष्क की भी एक्टिविटी पूरे हो। मतलब एज के अकॉर्डिंग ऐसे होना चाहिए बच्चा खेल के भी खुश हो और उसके माइंड की डेवलपमेंट भी उन प्ले के साथ साथ क्या होती रहे, बुद्धि का विकास भी बच्चे का होता रहे।
खेल योग्य सामग्री इस प्रकार की हो कि उसमें बालक की संवेदनाएँ जागृत हो और वह बार बार उनकी ओर आकर्षित हो। जैसे जैसे खिलौने तेज रंगों के हो तो डनेपम्स हो या आवाज़ करने वाले हो कि बच्चा उन द्वारा पसंद किए जा सके। क्या बोल रहे हैं कि बच्चे खिलौने ऐसे होने चाहिए कि बच्चा बार बार उनकी तरफ क्या हो, अट्रैक्ट हो, खींचा चला जाए, आकर्षित हो। जैसे ब्राइट कलर के होंगे, चलने वाले होंगे, आवाज़ करने वाले होंगे, तो बच्चा अपने आप क्या दिखाएगा, उनमें इंटरेस्ट दिखाएगा और उन गेम्स को क्या करेगा, खेलेगा।